सुन्दर और चुलबुली लड़की भी जो आम खाने की बहुत ही ज्यादा शोकी थी उसके परिवार में उसके मम्मी शीना और पितार राकेश रहा करते थी ऐसे ही एक दिल भूमी सोकर उपती है और फ्रेश होकर उस जैसे ही अपने कमरे से बाहर आती है तो देखती है कि ब् बहुत सारी आम की टोकरिया रखी है जिसे देखकर उसका मन खुशी से जूम उठता है और वो आम उठाकर कहती है वाओ इतने सारे आम अब तो मैं सारे खा जाओंगी मैं तो आम की दिवानी हूं तभी वहां उसकी माँ शीना आती है और आम की टोकरी को खीच लेती है इतने में ही अचानक भूमी बेट से गिर जाती है और उसकी आग खुल जाती है और तयार होकर फ्रिज में से जाकर जूसकी बॉटल निकालती है तो उसे फ्रिज में बहुत सारे आम दिखते है तब वो खुद से एक रहती है नहीं नहीं ये फिर से मेरा कोई सपना होगा भूमी तो आम के चक्कर में पागल होती जा रही है जहां भी देखती है तुझे बस आम ही नजर आते हैं सब टेबल पर बैट कर एक साथ खाना खा रहे होते हैं जहां एक प्लेट में आम के बहुत सारे स्लाइसे रखे होते हैं उसे भी भूमी अपना वहम समझ कर नहीं खाती तब ही उसकी मा उससे बोलती है अरे अरे भूमी बेटा आम खाना ये तो तेरे फेवरेट है तुने अभी तक एक भी स्लाइस नहीं खाई मा जूट मन बोलिए वहां कोई आम नहीं है अरे पागल हो गई है क्या तेरे पापा लेकर आई है तेरे लिए ये सुनते ही भूमी प्लेट में रखे आम को उच्छोती है और अनपर तुल्प पड़ती है और एक एक करके सारे आम के स्लाइसेश को खा जाती है वक्त बीटता जाता है ऐसे ही एक दिन भूमी मार्केट आई होती है तभी उसके नजर एक शौक पर बढ़ती है जहां आम पर 85% का डिसकाउंट होता है और जब तक वो वहां पहचती है तो सारे आम बिख चुके होते है आखिर में माहे नाम का एक लड़का बहुत सारे आम को लिचा रहा होता है तो भूमी उसे देखकर बोलती है एक्सक्यूज मी, सुनिये, हेलो जी, वो ये? आ, वो मुझे सॉरी बट, मैंने ये सारे आम और रेड़ी खरीद लिए है और ये में आपको लिए सकता प्लीज, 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 आई रिग्वेस्ट यू गिमी ओल्ली वन मैंगो, प्लीज, ये मेरे बहुत फेवरेट है ओके-ओके, देता हूँ पास में ही एक पार्क है, वहाँ चलते है दोनों वहाँ पहुच कर आम खाते हैं और बात ये करने लगते हैं लगता है तुम्हें मैंगो बहुत पसंद है आम तुम्हेरी चान है सोते, बैठते, उठते, जागते मुझे तो बस आम ही नजर आते हैं अच्छा जी, तुम्हारा नाम क्या है? माई नेम इस भूमी, और तुम्हारा? मेरा नाम माहिर है क्योंकि में हरकाम में माहिर हूँ Oh, really ye щоб, you are so funny माहिर भूमी से बात करते करते उसे अपना दिल दे बैठता है और भूमी को भी माहिर पसंद आ जाता है जाते वक, माहिर उसे सारे आम दे जाता है भूमी मना तो करती है लेकिन माहिर सबरदस्ती उसे सारे आम दे देता है वक्त फीपसा जाता है धीरे धीरे दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और शादी करने का फैसला लेते हैं साथ ही अपने घरवालों को अपने रिष्टे के बारे में बता कर उनसे शादी करने की मनसूरी भी ले लेते हैं और अगले ही हफ्टे दोनों की धूमधाम से शादी हो जाती है कुछी दिनों में भूमें अपने ससुखाल की सारी जिम्मधारियां बहुत अच्छे से संभाल लेती है ऐसे ही एक दिन जब वो रसोई में जाती है तो उसे आम की चार पेटिया नजर आती है उन आमों को देखकर उससे सब्र नहीं होता और वो उन में से कुछ आमों का आइसक्रीम, कुछ का मेंगो शेक, कुछ का आम पनना और कुछ आमों को रसोई में ही खड़े-खड़े खा जाती है तब ही उसकी उसास तुर्गेश और पती वहाँ आते है और एक बेटी को गायब देखकर बोलते है अरे बूमी, यहां से आम की एक बेटी और कहां गई? आव, तो मैंने योज करे ली मैंने कुछ आम का मेंगो शेक बना दिया कुछ आम का आमपद्ना बना दिया और वे काफे कुछ बनाया है मैंने क्या? यह तुमने क्या किया बूमी? यह मेरे बॉस को देनी थी अर्जेंट में यह मेरे बॉस को देनी थी उनने मेरे घर पर रखवाई थी अब क्या होगा नास बेटी करम जली बेल उड़ी अरे मेरे बेटे को नौकरी से निकलवाना चाहती है क्या अरे किस से पूछ कर तुने आम की पेटियों को हाथ लगाया वो मा जी मुझे लगा कि आपने आम घर लिए ही मंगवाए है अब क्या होगा उनोंने अपने घर वालों के लिए मंगवाए थे क्योंकि उनकी वाइफ को आम बहुत पसंद है उनको तुम्हारी तरह सॉरी माहिर जी वैसे एक आइडिया है मेरे पस वो में दोनों को उस आइडिया के बारे में बताती है और वैसा ही करने को बोलती है कुछ देर बाद उनका वेलकम करते हैं और तभी माहिर बोलता है आई सर बैठिये मैं आपके लिए एक बहुत इंट्रस्टिक चीज़ मंगवाता हूँ वो मी जरा आओ सब अरे बाई ऐसा भी क्या है सर आपकी वाइफ को मैंगोस बहुत पसंद है न इसलिए मैंने उनके लिए अपनी वाइफ से कुछ बनवाया है वो हूँ क्या बात है चा थैंक्यू माहिर भूमें डाइनिक टेबल पर आम की अलग-अलग टिशिस रख देती है जैसे की मैंगो शेक, आइस क्रीम, मैंगो कस्टर्ड, मैंगो केक, आम पन्ना, मैंगो आइस इत्यादी सभी लोग बैट कर उन्हें खाते है उसे खाकर माहिर का बॉस और उसकी वाइफ बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस हो जाते है और बोलते है माहिर एक प्लेट में आम परोस कर भूमी के लिए ले जाता है और उसके पास आकर कहता है माहिर भूमी के होटो पर आम की स्लाइस लगाता है और रोमेंटिक से तरीके से उसे खिलाता है साथ ही एक हाथ उसकी कमर पर रखकर उसे अपनी तरफ खीच लेता है और उनों के बीच किस हो जाती है दोनों अपने इस प्यार भरे पल को बहुत ही अच्छे तरीके से इंजॉय करते है कुछ समय बाद पता चलता है कि भूमी प्रेगनेट है और अपनी प्रेगनेंसी के दोरान भूमी का आम खाने से मन भर जाता है और वो एपल खाने लगती है जिसके बाद वो एपल की फैन बन जाती है और कुछ टाइम बाद वो एक प्यारी सी बेटी को जन देती है फिर सब मिलकर एक साथ खुशी खुशी रहने लगते है दोस्तो अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा